हाय फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी kitchen tips, other useful tips, जो कि आप लोग को हमारी अदर वीडियोस की तरह ये भी टिप्स बहुत यूज़फुल लगेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, इससे हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी फ़र्स्ट टिप्स, देखते हैं कौन सी हमारी फ़र्स्ट टिप। और यकीन मानिए, अगर आप इस वीडियो को फुल वॉच करते हैं तो इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आप सीख करके जाएँगे। तो हमारी पहली और बहुत ही यूजफुल टिप है फ्रेंड्स, घिया को लेके। देखिए, घिया का यूज़ करके आज हम बहुत ही अच्छी सी टिप्स आपके साथ शेयर करेंगे। नॉर्मली क्या होता है, घिया की हम सब्जी बनाते हैं, घिया की दाल बनाते हैं या फिर पकौड़े बनाते हैं, तो नॉर्मली हम इसको खाने के लिए ही यूज़ करते हैं। लेकिन इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट होता है, यानी कि जो इसका छिलका होता है, वो हम फेंक देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आज की टिप्स देखने के बाद से घिया का जो छिलका है वो आप फेंकेंगे नहीं, क्योंकि इसकी वजह से आप बहुत अच्छा से एक नुस्खा ट्राई कर सकते हैं इस तरह से। तो देखिए, करना क्या है, जो इसकी जड़ होती है, यानी कि जो इसका स्टार्टिंग पॉइंट होता है, इसको हम कट कर लेंगे। हम इस तरीके से इसको कट करते हैं और डिस्ट्रॉय कर देते हैं, क्योंकि हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन फ्रेंड्स, आज हम इसी से एक बहुत ही अच्छी सी टिप्स आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए, इस तरीके से खासकर ठंडी के मौसम में जब हाथों पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ जाती है, हाथ पे या फिर फेस पे या कहीं भी जहाँ भी बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आपको फील होती है, तो उसके लिए आपको लोशन की आवश्यकता होती है। लेकिन फ्रेंड्स, आप इस तरीके से घी का यूज़ करके एक बार देखिएगा, आपकी जो ड्राइनेस है बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी और बहुत अच्छी से शाइनिंग वाली स्किन आपको मिलेगी। तो एक बार इस टिप को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा। नॉर्मली कुछ नहीं करना, बस इस तरीके से इसको कट करना है, कट करके हाथों पर रब कर लेना। जहाँ पे भी आपको ड्राइनेस लगे वहाँ पे आप इसे ट्राई करें। इस टिप्स का यूज़ फ्रेंड्स आपको नहाने से पहले करना है, तो यूज़ करने के बाद से फिर आप नहा लें। और हमारी सेकंड और बहुत ही यूजफुल टिप है फ्रेंड्स दाल को लेके। बहुत सारे लोगों को ये टिप्स पता होगी और बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगी। देखिए क्या होता है, जब दाल में सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाता है तो बहुत बार ऐसा होता है बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है, थोड़ा बहुत रहता है तो ठीक है हम एडजस्ट कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादा तेज़ हो जाता है तो हम उसे नहीं खा पाते हैं, घर में भी कोई उसे नहीं खा पाता है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसमें भी एक ये है कि अगर लिक्विड वाली चीज़ है, यानी कि ग्रेवी वाली सब्जी है और दाल है, तो इसमें तो हम अपने स्टेप का यूज़ कर लेते हैं। लेकिन दिक्कत तब आती है जब हम किसी ड्राई चीज़ में नमक जब हमसे ज़्यादा हो जाता है और उसमें हमें नमक बैलेंस करना होता है, तब हमें दिक्कत आती है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले तो मैं आपको दाल के लिए बताती हूँ। इसमें आप एक तो नींबू डाल सकते हैं, नींबू की कुछ बूंदें डालिएगा, जिसकी वजह से नींबू का रस डालने से जो दाल का नमक है वो बैलेंस हो जाता है और बिल्कुल भी तेज़ नहीं लगता है। और दूसरा तरीका है, इस तरीके से आप आटे को छोटा-छोटा गोल-गोल करके और फिर आप इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद से आप इसको कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। पंद्रह बीस मिनट में आप देखेंगे कि जो आटे की गोलियाँ आपने इसमें डाली हैं वो बड़ी हो जाएंगी, सारा एक्स्ट्रा नमक ये सोख लेंगी।
और उसके बाद से जो ड्राई सब्ज़ी होती है, जो भी ड्राई चीज़ है, उसका अगर हमें नमक कम करना है तो उसमें भी इस तरीके से आटे की गोली को डाल करके ऊपर से सब्ज़ी की लेयर आप लगा दें। यानी कि आटे की जो गोलियाँ हैं उसको एकदम नीचे डालें, जिसकी वजह से सूखी सब्ज़ी में से भी नमक अच्छे से सोख लेंगे और बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। हमारी तीसरी और बहुत ही यूजफुल टिप है फ्रेंड्स, बॉटल के ढक्कन को लेके। नॉर्मली क्या होता है, कोक की या फिर जो हम ऑयल की बॉटल्स लेके आते हैं, एक बार ऑयल यूज़ हो गया फिर हम उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आज हम जो बेकार बॉटल्स हैं आपके घर में, उसके ढक्कन को यूज़ करके बहुत ही अच्छा सा एक टिप्स आपके साथ शेयर करेंगे जो कि आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। तो देखिए, हमने यहाँ पे दो से तीन ढक्कन लिए हैं। आपके पास जितने हो वो आप ले लीजिएगा। जिस जिस तरीके से मैं बताऊंगी इस टिप को, आप उसी तरीके से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो जो भी एक्स्ट्रा बॉटल है उसका ढक्कन हम ले लेंगे। तो यहाँ पे हमने जो फॉर्चून की बॉटल होती है ऑयल की, वो हमने ली है तीन। तो इसका यूज़ कैसे करना है फ्रेंड्स, देखिए जो हमारे घर पे गैस होती है, देखिए इस तरीके से अभी इसकी जो जो इसका स्टैंड है वो बहुत ही छोटा है। तो अगर हमें इसके अंदर से सफाई करनी हो या इसको इधर उधर करना हो तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, ये घिसता है और बहुत ज़्यादा निशान भी पड़ जाते हैं नीचे स्लब पे। तो इसकी वजह से हम इसको ठीक से क्लीन नहीं कर पाते, इसको उठा करके क्लीन करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो देखिए इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, बॉटल के ढक्कन को इस तरीके से लीजिए और यहाँ पे नीचे हम लगा देंगे। और इसको नीचे लगाने की वजह से एक तो इसके नीचे स्पेस हो गया, अब हम आराम से हाथ अंदर करके इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं कितना इजी वे में ये आगे पीछे आप कहीं भी कर सकते हैं और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी गैस को इधर उधर करने की। नॉर्मली क्या होता है, जब इस तरीके से हम इसे आगे पीछे कभी करना होता है, उठाना होता है, तो बहुत ज़्यादा तीखी आवाज़ आती है जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इसलिए आप इस टिप का यूज़ करें फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा, बहुत हेल्प करेगा। तो एक बार ट्राई करके देखिएगा। और हमारी चौथी और बहुत ही यूजफुल टिप है फ्रेंड्स, इस प्रकार से कपड़ों को लेके। देखिए कोई भी कपड़े हों, कोई ब्लाउज़ हो या कोई सूट हो या कोई शर्ट हो, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपने 10-15 मिनट पहना या आधा घंटा पहना, फिर आप उसे निकाल देंगे। लेकिन लेकिन उससे क्या होता है, अगर हम कम टाइम के लिए कपड़ों को यूज़ करते हैं और कपड़े महंगे हैं तो हम उसे बार बार वॉश नहीं कर सकते, जिसकी वजह से क्योंकि बार बार वॉश नहीं कर सकते तो हमें थोड़ा सा ये लगता है कि हमने कपड़ों को यूज़ किया और बिना वॉश किए रख दिया। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं फ्रेंड, आप कोई भी कपड़ा लीजिए जो भी आपको ऐसा लग रहा है कि आपने कम टाइम यूज़ किया और आप चाहते हो उसमें से बिल्कुल भी स्मेल ना आए और एकदम फ्रेश रहे कपड़ा, तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे आपको बस एक आइडिया दे रही हूँ। ये नॉर्मल किचन टावल है हमारा, उस पर मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से छन्नी में थोड़ा सा बेकिंग सोडा हम डालेंगे और डालने के बाद से इस प्रकार से इसको स्प्रेड करेंगे। फ्रेंड्स आप ये मत सोचिएगा कि सोडा की वजह से आपके जो कपड़े हैं ख़राब हो जाएंगे, वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। इनफैक्ट इसमें जो भी स्मेल होगी वो बिल्कुल निकल जाएगी, आपके कपड़े एकदम फ्रेश रहेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है बेकिंग सोडा को। आप सोचेंगे हम इसे हाथ से भी डाल सकते थे, लेकिन हाथ से ये प्रॉपर स्प्रेड नहीं हो पाता है, छन्नी से बहुत अच्छे से हो जाता है। तो हमने यहाँ पे इसको डाल दिया। डालने के बाद से अब हम यहाँ पे एक फॉइल पेपर लेंगे और लेने के बाद से देखिए इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। इस तरीके से बिल्कुल ही क्लीन हो जाता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं रहता कि कपड़ों में इसकी स्मेल रह जाए, ऐसा कुछ बिल्कुल भी नहीं होगा। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए ये बहुत अच्छे से हमने क्लीन कर लिया। अब हम इसे रख देंगे और अब इसमें से कोई स्मेल खाने की या किसी भी तरीके की कोई स्मेल इसमें से नहीं आएगी। तो कैसी लगी फ्रेंड्स आपको हमारी यूज़फुल टिप्स? अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही में अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि हम इसी प्रकार की अच्छी अच्छी टिप्स आप लोग के लिए हमेशा लेकर के आते रहेंगे और ये बिल्कुल ही फ्री है। और अगर ऐसी वीडियोस आपको और भी देखनी हो तो हमारे चैनल पर पहले से भी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है जहाँ पे हमने आपके साथ kitchen tips other useful tips share की हुई है। तो प्लीज़ एक बार जा कर के ज़रूर देखें और वो भी वीडियोस पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.